संबित पात्रा जी, शुरुआत आपसे ही करते हुए, अगर राजस्थान सरकार की ओर से इस तरह का फैसला लिया गया है, रमजान के मौके पर बिजली नहीं काटी जाएगी मुस्लिम मोहल्लों में, तो बीजेपी को करंट क्यों लग रहा है?
देखिए चित्रा जी, बीजेपी को करंट नहीं लग रहा है, हमें आश्चर्यचकित होता है और मुझे तो आपत्ति है। ये मुस्लिम इलाका क्या होता है? आप बताइए, ये तो हिंदुस्तान है, ये हम सबका इलाका है। मैं कुछ दिनों से अखबारों में भी पढ़ रहा हूँ और न्यूज में भी देख रहा हूँ करौली को लेकर, जब हमारे हिंदू भाई मुस्लिम इलाके से गुजरे तो पत्थरबाजी हुई। वो मुस्लिम इलाके से क्यों गुजरे? जो सैफरन भगवा रैली थी उसे मुसलमान इलाके में नहीं जाना चाहिए।
हम्म
और रमजान के महीने में मुस्लिम इलाकों को एक्स्ट्रा बिजली दी जाएगी, वो जगमगाते रहेंगे। ये हिंदू इलाका, ये मुस्लिम इलाका। फिर बाद में आप ही लोग हमसे सवाल पूछते हैं कि ये पार्टीशन वाले माइंडसेट में हम क्यों डिबेट करते हैं, ये अलगाववादी माइंडसेट के साथ हम क्यों डिबेट करते हैं। यदि हमारे देश में ये विमर्श बन रहा है कि फलाने फलाने इलाके मुस्लिम बाहुल्य इलाके हैं इसलिए ये मुस्लिम इलाके हैं, उनका एक चरित्रीकरण अलग तरीके का होना चाहिए, उसमें हिंदू कम जाने चाहिए, उसमें अगर मीट भी बिकता है तो और अनहाइजीनिक कंडीशन में बिकता है तो चलता है, कोई परेशानी नहीं है, वहाँ रमजान में पूरी तरह से उजाला होना चाहिए।
हम्म
और वहीं ये हिंदू इलाका है, यहाँ रमजान के महीने में अगर अंधेरा भी रहेगा तो चलेगा, क्योंकि ये रमजान को नहीं मानते हैं। ये पार्थक्यता करना ये किसी सरकार का काम नहीं है, न केंद्र सरकार का काम है न राज्य सरकार की। आप मुझे एक भी ऐसी नीति बताइए जहाँ केंद्र सरकार ने किसी योजना को इस प्रकार से डिविजिव एटीट्यूड से देखा हो कि हम जो गैस सिलेंडर हैं हम मुसलमानों को ज्यादा देंगे, हिंदुओं को कम देंगे, या हम जो ये इज्जत घर हैं ये हम हिंदुओं के इलाके में ज्यादा बनाएँगे, मुसलमानों के इलाके में कम बनाएँगे।
हम्म हम्म ठीक है,
जब हमने कभी पार्थक्यता नहीं की, ये जो तुष्टिकरण की राजनीति है ये Congress पार्टी आखिरकार क्यों अपना रही?
मुकेश शर्मा जी जवाब दीजिए, और क्या धर्म के आधार पर बांटी जाएगी बिजली? मुकेश शर्मा जी।
<clears throat> देखिए देखिए चित्रा जी, ये एक सामान्य प्रक्रिया है जिसका तिल का पहाड़ नहीं बनाना चाहिए। और बिजली पहली बार ऐसा नहीं हुआ है। अगर रमजान के महीने में बिजली देने के आदेश दिए गए हैं तो होली, दिवाली और जो त्यौहार होते हैं उन पर भी विशेष व्यवस्थाएँ होती रही हैं, हर राज्य में होती रही हैं।
हम्म
राजस्थान में चूँकि हमारी सरकार है और हम सबका ध्यान रखते हैं, यदि हमने किया है तो मैं कोई हमने गुनाह नहीं किया है। सबका, सब लोगों का ध्यान रखना सरकार की चुनी हुई सरकार की जिम्मेदारी है। शायद संबित पात्रा जी की सरकार की जिम्मेदारी कुछ और होगी, हमारी जिम्मेदारी सबके लिए बराबर की है और हम सबका बराबर ध्यान रखते हैं। और अगर रमजान के महीने में कहीं पर रमजान को करने वाले, रोजे रखने वाले लोग ज्यादा हैं, यदि उनको दिक्कत है और उसके लिए कोई आदेश दिया गया है तो इसमें किसी को मिर्चें क्यों लग रही हैं?
हम्म
लेकिन ये नहीं भूलना चाहिए, हमने ऐसे आदेश दिवाली पर भी दिए हैं, होली पर भी दिए हैं, त्योहारों पर भी दिए हैं, नवरात्रों में मंदिरों पर भी ऐसी व्यवस्था है, सब जगह ऐसी व्यवस्था है।
हम्म
ये जो लड़ाने का काम है, या जो करौली का ज़िक्र संबित पात्रा जी ने भी किया है, जेपी नड्डा जी गए थे, वो क्या भाषण उन्होंने दिया, मैं उस बहस में नहीं पड़ रहा, लेकिन BJP राजस्थान में इलेक्शन मोड में आ,
हम्म। मुकेश शर्मा जी, नवरात्र भी चल रहे हैं, आपको पता ही होगा, ब्राह्मण नेता हैं आप Congress के, नवरात्र चल रहे हैं, जानकारी तो होगी ना आपको?
आ रहा हूँ। चित्रा, अरे मैं, अरे भाई, मैं चित्रा जी
नहीं नहीं, तो नवरात्रि मनाने वाले लोग, एक सेकंड सुनिए ना सर, नवरात्रि मनाने वाले लोग क्या अंधेरे में रहें?
हाँ।
क्या उनको नहीं करनी है माँ दुर्गा की पूजा? क्या उनको नहीं अपनी जिंदगी को लेकर आगे बढ़ना है?
मैं जवाब
और त्योहारों के मद्देनजर इस तरह का फैसला पर्टिकुलर आप सबको दीजिए ना बिजली, आप सबको दीजिए।
चित्रा जी चित्रा जी, आप, चित्रा जी, आप भी ब्राह्मण है, मैं भी ब्राह्मण हूँ, मैं पक्के वाला ब्राह्मण हूँ, लेकिन मैं ब्राह्मण के सही मायने क्या है मैं जानता हूँ। मैं वैसा ब्राह्मण नहीं हूँ जो दूसरे को मार दूँ। मैं ब्राह्मण दयालु होता है, ब्राह्मण सबका ध्यान रखता है।
अरे मेन मुद्दे पर आइए ना, मैं आपसे पूछ रही हूँ, नवरात्र चल रहे हैं, त्योहार की जानकारी होगी आपको।
और हाँ हाँ आपने ब्राह्मण कहा है, आपने मुझे ब्राह्मण नेता, आपने मुझे आपने मुझे ब्राह्मण नेता बताया, इसलिए मैंने कहा है।
हाँ तो मैं मैं आपसे कह रही हूँ ना, त्योहार की जानकारी होगी आपको। हाँ।
दूसरी बात मैं बता दूँ आपको, मैं आपको साफ़ तौर पर कहना चाहता हूँ, हम राजस्थान सरकार ने या जो बिजली विभाग ने आदेश दिया है, मैं उससे बिल्कुल नहीं भाग रहा हूँ, वो जायज़ आदेश है, हमने सबका ध्यान रखा है, मंदिरों पर भी ऐसी व्यवस्था है जैसी रमजान के लिए व्यवस्था है, इसको तूल देने की आवश्यकता नहीं है।
हम्म।
जहाँ तक सवाल करौली का है, करौली के अंदर नड्डा जी ने गए थे राजस्थान में, क्या भाषण उन्होंने दिया आपके रिकॉर्ड पर होगा।
हम्म।
BJP अगर इलेक्शन मोड में राजस्थान में आ रही है तो हम उससे डरते नहीं है।
हम्म।
चुनाव आएगा, जब चुनाव की बात करेंगे, आज चुनाव नहीं है, और चुनाव के लिए BJP कृपा करके माहौल खराब ना करे राजस्थान।